नमस्कर दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मरोक्स की यूटूब एजियो किसने चनल में तो आज हम हैसे हेल्थ प्रॉब्लेम और उसके सॉल्यूसन के बारे में बात करेंगे जिसे कि आप काफी ज़्यदा थकावट में इसुस करते हैं आपको कुछ भी काम करने के बाद काफी ज़्यदा थकावट लगती है फिर अचानक से बेहोस हो जाना या फिर दुंदला देखना चक्कार आते हैं आपको तो यह जो सभी सिम्टम से वो इंडिकेट करते कि आपको लो वीपी की बिमारी हो सकती है तो चलिए सीखते हैं डिटल में लो वीपी की बिमारी के बारे में तो हम यह सब अलग-अलग टॉपिक्स कवर करेंगे कि बिमारी के बारे में बेजिक जानेंगे उसका इंट्रोडक्शन फिर यह बिमारी होती क्यों है उसके कोजिज यानिकी रीजन सिम्टम्स क्या रहेंगे कैसे हम उसका निदान कर सकते हैं और कौन से अलग-अलग ट्रीट्मेंट के आप्संस अविलेबल है तो लो वीपी की जिसको हम मेडिकल टॉप्स के अंदर हाइपो टेंसन कहते है कि जब किसी परसन का जो ब्लड प्रेशर है वो 90-60 से कम रहता है मलब कि जो सिस्टोलिक जो ब्लड प्रेशर 90 होता है डायस्टोलिक 60 होता है तो उससे भी कम ब्लड प्रेशर रहता है तो ऐसी मेडिकल कंडिशन को हम लो ब्लड प्रेशर कहते है तो यहाँ आप एक चार्ट के थुरू समझते है तो जो normal blood pressure रहता है वो रहता है 120 से 80 जितना मतलब कि systolic 120 और diastolic 80 पर किसी person का जो blood pressure है वो 90-60 से भी कम हो जाता है मतलब कि 60-40 होता है या फिर 50-33 होता है या फिर उससे भी कम हम देखे यह जो हमारी range है कि मालों कि किसी का systolic blood pressure आता है 85 और diastolic आता है 55 तो यह जो condition है उसको हम low blood pressure की condition कहेंगे कि जिसके अंदर patient का blood pressure जो है वो काफी ज़्यादा कम हो रहा है तो जो ऐसा blood pressure की जो condition कि जिसके अंदर आप जो है वो ऐसा feel करते है कि आपको चक्कर आती है या फिर आप ठकावा मैसुस करते है तो यह सब indicate करते है कि low blood pressure का problem है तो BP तब low होता है जब हमारे blood vessels उनके normal diameter से dilate means diameter में broad हो जाती है कि जिसको medical terms में vasodilation कहते है ऐसा होने पर blood flow और जो pressure है वो कम हो जाता है और BP low हो जाता है तो अब anatomically समझते हैं यह problem को तो यहाँ पिर जो आप देख रहे हैं हमारे normal artery के जिसके इंदर blood flow हो रहा है जब vaso constriction होता है मलब कि यह जो blood vessel है उसका diameter छोटा हो जाता है तो उस वक्त क्या होता है pressure बढ़ जाता है कि उसको हम कहते है hypertensor blood pressure बढ़ जाना पर यही blood vessel जब dilate हो जाती है मलब कि उसका diameter है वो broad हो जाता है जिसको हम vaso dilation कहते हैं तो ऐसे condition में क्या होता है blood flow जो हो reduce होता है और आपका blood pressure जो हो कम हो जाता है तो यह diagram में भी आप समझ सकते easily कि जो normal blood pressure का बरोता है जब normal blood vessel है आपकी उसका diameter भी normal है पर जब उसका diameter जो है वो बढ़ जाता है dilate हो जाती है blood vessels तो ऐसे condition में blood pressure जो है वो कम हो जाता है तो ऐसे आपको अच्छा लगता है अलग-अलग बीमारियों के बारे में जानना उनके उपचार के बारे में सिखना तो अब आप हमारी book को purchase कर सकते हैं तो ये book को purchase करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं ये वाला जो number है ये number पे आप whatsapp करें और ये book को order कर सकते हैं तो आगे जानते हैं कुछ cozy इसके कौनसे से reason से कि जिसके करन blood pressure low हो सकता है तो पहला एक reason है वो है pregnancy कि pregnancy के दर्मियान कुछ ladies का blood pressure जो वो कम होता है फिर अगर आपको heart related problem से तो भी blood pressure कम हो सकता है endocrine problem से मलब कि आपके hormonal issues है तो भी ये problem हो सकती है dehydration यानि कि जो ऐसा कहते हैं कि सरीर के अंदर जो water loss हो जाता है पानी कम हो गया है तो ऐसे condition में भी BP low हो जाती है blood loss होता है कोई severe infection है body में जैसे कि safety same हो चुका है severe allergic reaction जैसे कि जब होता है तो भी person का BP low हो जाता है और आपके diet के अंदर जो nutrition से उसकी कमी है तो भी यह problem होती तो यहाँ पर हम यह chart में देख सकते है कि जो अलग-अलग reason से उसके कारण यह low BP का problem हो सकते है जैसे कि pregnancy है, heart failure, liver disease irregular heartbeats रहती है blood vessels का dilate हो जाना कुछ OTC दवाईया है फिर prolonged bed rest मनलब कि आप लंबे समय तक bed rest करते हैं तो भी यह problem हो सकती है आपके diet में salt की मातरा बहुत ही कम है मनलब कि आप काफी ज्यादा कम नमक खाते है तो भी यह problem हो सकती जैसे कि आप यह देख रहे है image कि जैसमें systolic 89 है और diastolic 56 है मनलब कि यह condition हो गई low BP की blood pressure जो ही वो कम हो गया फिर आप nutrition कम लेते हैं वहला कि poor nutrition है mal nutrition की condition है blood volume कम हो चुका है heart problem low heart rate जिसको हम bradycardia कहते हैं तो यह सभी reasons है low BP के लिए आप कुछ उसके symptoms देखे तो अगर किसी का blood pressure कम होने लगता है तो सबसे पहले उसको dizziness जैसा फिल होता है lightheadedness मनलब कि आपको थोड़ा सा थकावट मैसुज होती है dizziness जैसा फिल करते है थोड़ा सा सरदर जैसा आपको फिल होता है उबासी आती है फिर जी मचलना फैंटिंग यानि की अचानक से चक्कर आके गिर जाते है dehydration जैसा मैसुज होता है और बार बार आपको जो है प्यास लगती है फिर dehydration के कारण कई बार आपका blood pressure भी कम होता है और ऐसे problem को जो हम कहते हैं कि आपका blood pressure जो हो कम हो गया है तो यहाप आप देखो कि अलग-अलग कौन से organs पे क्या असर होती है low BP के कारण तो GI tract के अंदर diarrhea या फिर vomiting जैसा हो सकता है फिर heartbeats irregular हो सकती है सरीर पे जो है वो काफी ज़्यादा पसी ना आता है pale skin मलब कि skin का जो color है वो थोड़ा change होने लगता है जो आपकी गर्दन है वहाग पे आपको जकडन जैसा फिल होता है सिर्दर्ध हो जाता है चक्कर आना डिजिनेस जैसा फिल करना seizures आ सकती है मलब कि कमपन जैसा मैसूस करना और breathing जो है वो आपके sort हो जाते है तो यह जो सभी symptom से उससे क्या होता है कि प्यास भी लगती है थाकावट लगती है और depression जैसा पिल करता है पेसंट कुछ और उसके symptom देखे तो अगर आपका BP कम रहता है तो आप अच्छे से concentrate नहीं कर पाते है काम के अंदर vision blur हो जाती है मलब कि धुंदला देखा ही देता है skin जो है ठंडी होने लगती है उसके अलब हम देखे तो rapid breathing हो जाते है या फिर salve breathing fatigue, depression और कई बार unconscious नहीं की patient जो है वो बेहोस भी हो सकता है तो उसका नीदान क्या है तो हर हपते regularly patient को अपना blood pressure जो हो चेक कराना चाहिए और मानलों कि low आ रहा है तो आप डेली भी जाके एक बार आपका BP जो है वो चेक करवा सकते है फिर proper reason find out करने के लिए blood and urine test करना जरूरी है उसके लावा अगर heart related कोई problems है और उसके करन BP low हो रही है तो उस वक्त इसी जी test करना काफी ज़्यदा जरूरी बन जाता है फिर doctor आपका eco-cardiogram भे कर सकते है तो ये सबी तरीके से एक proper नीदान हो जाता है तो अब treatment के कुछ options देखते हैं तो low BP को तुरन ठीक करने के लिए कुछ देशी बाई भी अपनाया जा सकते हैं जैसे कि नमक वाला पानी लेना चाहिए एक cup strong coffee पिनी चाहिए और गरम दूद देना चाहिए कि जो भी patient है उसको अगर ऐसा फिल हो रहा है तो ये सब कुछ home remedies जो ये वो try कर सकते हैं अब बात करते हैं कुछ medicines option की तो जो हमारे पास पहला एक option है medicine का वो है fluoricot के जो tablets आते हैं fluorocortison उसके अदर salt content रहता है कि जिसका dose रहता है 100 से लेकर 200 microgram पर day तो fluorocortison तब खास कर यूज किया जाता है कि जब आप बैठे हैं और खड़े होते तब आप ऐसा feel करते कि आपका blood pressure low हो गया है तब ये एक medicine खास यूज की जाती है और ये corticosteroid medication है तो ये करती क्या है तो आपके सरीर के अंदर जो sodium and जो fluid होता है जो नमक होता है और जो हमारे सरीर के अंदर जो पानी होता है उसकी मात्रा अच्छे से control करके रखता है कि जिससे low BP जो होती है dehydration के करण वो नहीं होती तो simply देखे तो ये medication क्या करती है blood volume को जो बूश्ट करती है कि जिससे वापस अपका blood pressure जो वो increase होने लगता है वाला कि जैसे कुछ reason ये है कि एक तो water कम हो जाता है सरीर में और दूसरा salt कम हो जाए मतलब कि नमक तो ये दो ऐसे reasons बनते हैं कि जिससे BP कम हो जाती है तो ये medication क्या करती है water level भी बढ़ आने में मदद करती है salt का level भी increase कराने में मदद करती है कि जिससे जो BP low हो गया था वो वापस अपने range में आने लगता है फिर second option है वापे middle drain कर रहता है तो middle drain जो है वो खासकर low BP के लिए खासकर use की जाती है especially जो orthostatic hypotension की condition produce होती है उसमें हम उसको use कर सकते है और ये medication कैसे काम करती है तो blood vessels को dilate होने से रोकती है जो responsible बनती है BP low होने के लिए जो low BP की बीमारी में जो हमने देखा कि especially होता क्या है कि blood vessels जो normal होती है उसके compare में उनका diameter बढ़ जाता है जिसके करन blood flow कम होता है और blood pressure कम हो जाता है तो ये medication क्या कर देती है dilate होने से ही रोकती है जिससे blood pressure जो है वो maintain रहता है उसका dose हम देखे तो 2.5 से 10 mg औरली रहता है हर 8 गंटे पे next option है anticholiner stress के अंदर pyridostigmin के tablets का कि जिसका dose रहता है 2.5 से 10 mg orally हर 8 गंटे पे तो ये neurogenic orthostatic hypotension में जो है वो use की जाती है तो यहाँ पे में फिर से आपको बदा दो कि जो हमारी book है बीमारिया और उनका उपचार उसको आप order कर सकते है order करने के लिए आप ये दिये गए नंबर के उपर whatsapp कर सकते तो यह पूरी color printed book आएगे उसके सभी pages जो है वो printed है color print में आपको मिल जाएगी तो चौथा option यहाँ पे available है caffeine का कि caffeine act करता है as a central nervous system stimulant वल्लब कि जो आपको उबासी आती है नींदा यह ऐसा feel होता है dizziness यह जैसा feel होता है तो central nervous stimulants लेने से क्या होता है कि एक energetic का feel करता है कि जिससे blood pressure जो वो वापस maintain होने लगता है कि smooth muscles को relate करता है stimulant करता है cardiac muscles को कि जिससे temporary short term आपका blood pressure जो वो increase होता है कि जिसका dose रहता है 20 से लेकर 100 mg orally फिर यहापे 5 वा option यह है कि अगर किसी का blood pressure low होने का reason anemia है तो erythropoietin एक option बनता है हमारे पास erythropoietin का injection कि जो specially low BP के लिए prescribe कि जाता है कि अगर reason जो है वो low RBC है या फिर anemia की condition है so erythropoietin is the best choice to increase RBC and thus raise the blood pressure तो अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करपके मेरा यह वीडियो भी देख सकते कि जिसमें भी आप काफी अच्छे knowledge जो है वो ले सकते हैं good luck and all the best